यहां पर हम देखें आमेर का जो कच्वा राजवन्स है को कच्वा बंस है वो हम देखते हैं आपर आमेर के कच्वे बंस है यह आमेर है आमेर के आसपास के बला जो चेत्र है पहले मतस चेत्रिक अंद्राता था यानि मतस जो लोग थे यहां पर सासन करते थे और मतस की कच्वा राजबूतों हराया है और उसके बाद में कच्वाओं के यहाँ पर कच्वावस की इस्ताफना होती है मुदर हम बात करें also आमेर का नाम कहां से आता है अराव은i की जो Fụ Tills हैं जो निशली पाडियां है रावले की निशली पाडियों पर अंबी किस और महधिव का मंदर था और अंबी का राज़ा के दोरा 5000 साल पहले के आसपास कर वाए था तो इस बज़े से भी यहाँ पर जो जैपर के आसपास वाला जो छेतर है वो आमिर के नाम से जा जाता है यानि कि आमिर वहाँ से भी पड़ा है अब यह जो कच्छवा राजपूत हैं यह अपने आपको कुस लव और कुस हैं मतानी के विशे अपने अपको सुरिय मंसी भी बताते हैं उसके रहाँ कि आमर का क्या है तो आमिर का यहां है यहां पर 1037 में आमिर की दूलर नाइज से इसामिर के दूलर आयए था इन्हों है यह जीता था जो भी शासन था वहूंत सब्सक्राइब करते हैं यहां पर करते हैं यहां पर करते हैं जहागीर से तो यहां पर जहागीर से नहीं करते हैं यह जहागीर इनका पुत्र होता है जैसे हम बात करें भारमल कच्वा है भारमल कच्वा की लड़की थी हरखावाई और इस हरखावाई की साधी की जाती है अकवर के साथ में और अकवर के साथ में साधी करने के बाद में इनके जो पुत्र होता है और हरखावाई का उस्त पुत्र का नाम था यहाँ पर जहागीर तो यह चोथा मुगर्र सम्राड था जहागीर और यहाँ पर उपादए की बात करें то यहाँ पर जो अक्बर योजना से इन्होंने एक जयनगर बसर सहर है बसाया था और इस जय 나와 काई नाम बाद में क्या पढ़ा है बुर्तमान बेब जय बहुतपभी और इस टार् टिंग में यह क्या है सिरू के अंदर पीले रंग के lime क Soci Heau, वह फिटे कि मग Finks Dr走icken पिए और आ छेत्कुन सास्रकों के बारे में बात करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी भारमल सिंग की तो भारमल सिंग का जो शासनकाल रहता है 15 나와 wifi की साधी करते हैं और इनको अकवर के दोरा जो उपादी दी जाती है राजा की उपादी इनके दोरा वार्मल सिंग को राजा की उपादी दी जाती है और अमवेर उल उमर की उपादी भी यहाँ पर इसके दोरा अकवर के दोरा वार्मल सिंग को दी जाती है फिर बात करते हैं भगवंत दास, भगवंत दास का पुत्र था यहां पर राजा मान सींग और यहां पर यहां पर यह दोनों को ही अकवर के दोरा मरणा परता को समझाने के लिए वेजा जाता है भगवन दास की पत्नी का नाम था भगवन ती जो की आमिर की थी और इनका पुत्रत था राजा मान सिंग जो की 1550-1660 तक यहाँ पर अकवर की नौरतनों में से भी एक था यानि अकवर की नौरतनों में यहाँ पर राजा मान सिंग का नाम है राजा मान सिंह की पुत्री थी तोसी मनोर्मा वाई असे व्यासी के साथ होती है कि इसके साथ में दारा सिकोह के साथ में और जब मनोर्मा भाई की जो राजा मान सिंग की पुत्री थी मनोर्मा भाई इसकी साधी राजा दारा सिकोः के साथ में होती है तो फिर यहां पर साहजा का जो पुत्र था साहजा का पुत्र कौन था साहजा का पुत्र था यहां पर दारा सिको तो इसके साथ में मनोरमा भाई की यहां पर साधी होती है और उसके बाद में यहां पर हम देहें राजा मान सिंग को जो उपादी दी गई है राजा मान सिंग को उपादी दी गई है मिडजा राजा की उपादी दी गई है उनको और फर्जंद की यहां पर अपादी दी गई है अकवर का पुत्र की अपादी दी गई है यह अकवर के दोरा राजा मान सिंग को अपादिया दी गई है तो यहां पर मनोर्मा भाई का वबाई किसके साथ में होता है दारा सिको किसा साथ में कि उसके बाद में हम देखते हैं कि यह जो हल्दी गाटी का युद्ध हुआ था यह कब हुआ था पंद्रा सो चेतर में यह हां पर हल्दी गाटी का युद्ध होता है और इसमें अंत में क्या होता है जब हल्दी गाटी का युद्ध चल रहा था तो अंत में यह जाला मान सिं यहां पर किसने की ती तीसरा के लिए जैला मान सिंग ने क्या है वलिदान दिया है तो यहां पर बात करें भाना पर из-inink कि दिया थो मुझे थे राव पूरी यां कि Miles ऑा राम साय तमर यह महा करताब के लिए और अकवर की तरफ से यहां पर बात करते हैं कि अकवर की तरफ से यानि अकवर ने यहाँ पर किसको दिया था मान सिंग को मान सिंग को यहाँ पर बिहार बे बंगाल का गवरनर बनाया था अकवर के दोरा मान सिंग को अब जब बिहार और बंगाल का गवरनर बनाया जाता है अकवर के दरा मान सिंग को तो यहाँ पर विहार के अंदर यहाँ पर जो मान सिंग है यह मानपूर सिटी की स्थापना करते हैं और वंगाल के अंदर यहाँ पर अकवर को यह अकवर सिटी की यहाँ पर स्थापना करते हैं तो यह मान सिंग के दौरा दो सिटियों की स्थापना की जाती है अकवर सिटी की स्थापना जो की बंगाल के अंदर की जाती है और मानपूर सिटी की स्थापना है यहां पर वियार के अंदर की जाती है और यहां पर मुगलों के लिए मुगलों के लिए क्या है मुगलों के लिए इन्होंने कावल और उडिसा को भी जीता है उसके बाद में बात करते हैं मान सिंग की जो मान सिंग है यहां पर उचे की बात चल रही है मान सिंग है वंगाल के केदार के साथ में युद्धि करते हैं किसके लिए शीला देवी के य आमेर के लिए लाते हैं आमेर के लिए इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है क्योंकि आमेर में ये शिला देवी के चुछन है उनको यहां पर रिस्तापित करते हैं बर्दमान में यहां पर बात करें वर्दमान में वर्दमान है गोविन देव जीव का मंदर ने बनवाय है और दादू द्याल हैं इन्नी के समय दादू द्याल थे मान सिंग के समय के हैं ये दादू द्याल फिर हम बात करते हैं यहां पर कि यह जो मंदर है मान सिंग ने बनवाया था और शीला देवी का मंदर भी यहां पर उन्होंने बनवाया है और यहां पर हम बात करें गोविन देव जी का मंदर भी इन्होंने वर्दमान में बनवाया है तो यह वर्दमान में एक जगह है आमेर में वहीं पर गोवि दयाल के द्वराभ यहां पर एक गॉरिन रिड़े जालेकर है मानिषूंग कैसे समय लिख गई है तो दालों के दवरागैं मानशी मैं लिख जाता है फिर हम बात करते हैं यह स். कि मिड़जा राजा जैसिंग को मिड़जा राजा की जो पदी दी गई है वो दी गई है जहागीर के द्वरा और यहां पर 1611-1667 के मिड़जा राजा जैसिंग है यहां पर सासन करते हैं और यहां पर सीनियर जनरल मुगल एमपायर हैं ये बताए जाते हैं मुगल एमपायर के सीनियर जनरल बताए जाते हैं आमेर का राजा इनको बनाए जाता है इनके पिता का नाम था राजा वाहु सिंग इनके पिता जी का नाम था फिर आते हैं जगत सिंग फ़स्ट जगत सिंग फ़स्ट है दस साल की उ पर दिकार में यह सासन करते हैं आमेर पर जैसिंग फ़स्ट और उसके बाद में इन्होंने 1665 में पुरंदर की संदी सिवाजी के साथ में की है और फिर यहां पर इन्होंने जो युद्ध लड़े हैं उनकी बात करें गौंड समराज है उनके खलाफ इन्होंने युद्ध सकते हैं इसको या फिर हम बोठ सकते हैं जैसिंग सैकंड तो जैसिंग सेकंड का जो ससंकाल रहा है यहां पर 1698 1743 सो सब्पाद सब्फचिन को और इन उपादी है यहां पर मुम्बत साय ने उपादी दी दी है सरहन्द के सरहन्द एwest राजा के दुरह निकर बात को बात करते हैं इनको और क्या चीज पसंद थी तो इनके पसंद की बात करें इनकी सब्जेक्ट पसंद था इस्तापत कला में भी इनको इंट्रेश्ट था यहां पर वीलवाडा के अंदर होड़ा संविलन का भी किया था समाज संस्क्रति और विज्ञान के शित्र में क्या योगदान दिया है तो पुनीत पुंट्री करतना करकी मदद से यहां पर अस्विक यक्य करने की इनोंने कोशिश की है और संस्क्रत विषए को प्रोशान दिया है सती प्रथा पर उन्होंने रोख लगाई है जो साही साधी होती जो साही साधी होती ती जिन पर बहुत ज़्यदा खाड़ शोता उन्हें फिर आते हैं दिली में साशने करते हैं तो दिली में क्या Сबसंद्स पर 17版 पर 9 ृत्त всп़ है वह यहां पर आधी बत्मान में चालू है यानि कि यह आमारे बागी सब बन्द हो गई हैं पर जैपूर को Jate निर्माण की बात करें जैपूर था यह पहले इसका नाम जएए नगर घा बाद में जैपूर पढ़ा है और जैपूर के लिए का है जैपूर का की ज़पे सुन्याय कि एक ओए यहां पर इनके समय संस्क्राइद की रचना करते हैं उसका साइथ का नाम था इस्वर विलास महाकावे यह इनके समय संस्कत साइथ का नाम था और यहां पर इस यह जो ग्रंथ है इसके अंदर बहुत सी गटनाओं का वणन किया गया है और इसमें जैपर के निर्माण के बारे में भी पताया गया है फिर जैसिंग है जैसिंग जैकारी का क्राइद के और हमस्तिन ने है प्र।्योव जैसिंग पर्माणաा। महाराजा स्वाई मादो सिंग परिंजव से इसको हर्याजाय पज्वेश्व मृत्यों है उसको वर्ल्ड हरिटेज यूनेसकों में सामल किया गया है जैपर सूर पिंजечат इस अवरme बात करते हैं महाराजा सवाही इं मैं यह शासन करते हैं महाराजा मादो सिंग फर्ष्ट और इनके पुत्र का नाम था किसके पुत्र का नाम था इनके पिता का नाम क्या था महाराजा सवाई मादो सिंग फर्ष्ट के पिता थे महाराजा सवाई जैसिंग सेगंड यानि महाराजा सवाई जैसिंग के पुत्र थ Trade Diya था और फिर यहां पर वहार का यूद्ध करते हैं कोटा के साथक के खलाभ रन्तमबॉर के लिए और leas मतहित इसलिए इंडर में बना रहता है साथ मादौपूर का संस्ता है को बता जाता है मादो निवास यहाँ पर सवाई मादो पर के अंदर चंदर महल के अंदर मादो निवास महल का निर्माण करते हैं मादो विलास का यहाँ पर जल महल के अंदर निर्माण करते हैं सिसोधी अरानी का बाग यह लगाते हैं यहाँ पर फिर हम बात करें इन्होंने जो सेख सदी ने एक किताब लिखी है उसका नाम था गुलिस्तान तो सेख सदी के द्वारा जो किताब लिखी गई यह गुलिस्तान वो अंग्रिजी में लिखी गई थी उसका हिंदी में अनवाद है यहाँ पर सवाई मादो सिंग फर्ष्ट के द राज रिती रूपन ना इन्होंने क्या लखा हैं गरंथ लखे हैं यानि कवीताओं से लेटेड हैं सवाई परताब सिंग की बात करें ये दोसा मेदान में मराठा सरदार महजी सिसोधिया को ये हराते हैं दोसा मेदान में मराठा सरदार थे महजी सिसोधिया मराठा के बनाया था और राजिस्तान का हवामेल भी इसको कहा जाता है राजिस्तान का हवामेल क्योंकि इसमें अंदर और भार दोनों जगह क्या है फ्रेस हवा है इसलिए राजिस्तान का हवामेल भी कहते हैं और इसको हवामेल बैसे भी नाम दिया गया है और इन्होंने जो कवीता ल कवीता ब्रज निधी के भी लेखा के हैं अब हम बात करते हैं सवाई जगत सिंग की तो सवाई जगत सिंग है यह सवाई जगत सिंग का सासन का लता अठासो तीन से अठासो आठासो आठासो आठ में और यहां पर जोदपुर के मान सिंग और जैपुर के राजा थे सवाई ज जगत सींग जहपुर जएवड़ पी सभाई जगत सींग यहां पर जöt होती है और इन धूर्फठा पर किया है और इनको तोन से बचने के लिए सभाय जगत सिंग यह 1818 म इस्ट डिया कमपनी से क्ली स हमगिंज कातों कीजा सके फिर यहां पड़ सेखेजिंग का पुत्र था यहां पर राब सेकेंड तो छाप नब सेकल Łagina सेकले आथ वार आहर जा थाyor किस्में आठवाया ना प्याद राजिक्स सेकेंड और यह जेपर को अंग्रेजों के मदद से से जेपर ऑद रूण। की है और और नियुक मदद के खीए भी हैmittel से पानिके विश्टा 85 में कि है में और असपा इन्हों होने है मुजीण कि साथ राम निवास गार्ण उन्हों निबन वाकत रंवा ने खोलै को ​​कुल आनग सोसे न्यों werk नुब्सकोलो न फैल्टाया नाथ करें तो PWD की स्थावना नोठा साथ में करवाई है साजने कारियो विवाग इसको बला जाता है वल परिश्रम पर रोग लगाई है नो ने सती पर लगाई है जैपुर की बात करें जैपुर में किसकी प्रेश्ट की स्थावनानों की है और यहां पर राजिसिंग सेकंड है तो ये से करे नहीं बनवाए था तो र Nejपने और पर नहीं पने यहां पर राम सीद्ध से कर्ण करदे पर यहां पर राम बाग पलेस बनवाते हैं जो की और उसके बाद करते भी चरण का जो पत्र बादर था महराजा दीराज सवाई मादो सींग माध fish के जोbilir होटार्य और उन्होंने पोस्ट काड और पोस्ट स्टांप शुरू किया है अपने सासनकाल के दौरान पोस्ट काड और पोस्ट स्टांप वनारस इंदू बस्विद औल लिकी स्तावनbay नूर्वाणदंओं मालविया को को यहां पर 5 लाख रुपए यहां पर दिये हैं बनारस इंदु विशुद्द्याल्ड की मयम्मत के लिए या फिर उसकी इसाहिता के लिए 1904 में पंडित मनदनन महुन मालविय को यहां पर 5 लाख रुपए सवाई मादो सिंग सेकंड के द्वारा दिये जाते हैं और यहां पर हम बात करें इसर दाकर था कोड था उसका दूसरा नोने 1921 में गोड़ लिया है फिर उनको सासन संवन दिया था फिर आप बात करते हैं महाराजा सरसवाई मान्म सेकंड था इनका जो शासनकाल रहता है 1912 से 1903 तक रहता है और कच्वाओं का ये अंतिम सासक था और 1948 से 1956 तक सरदार महराजार सरसवाई मान सिंग सेकंड है मान सिंग सेकंड यहाँ पर राजिस्तान के राजब्रमुख भी रहते हैं और भारत का अमवेश डर्वीनोर को स्पेन में बनाया गया था और इसमें में ही ये 1970 में पोलो खेलते समयन की मरत्य होती है